तो दोस्तों आज हम एक ऐसी सर्वाइवल मूवी को एक्सप्लेन करने वाले हैं जिसके लीड एक्टर लियोनार्डो डी कैपेरियो को बेस्ट एक्टर होने का ऑस्कर अवार्ड मिला था। ये मूवी आई थी सन दो हज़ार पंद्रह में। तो फिल्म की शुरुआत होती है एक घने जंगल से, जहां एक अमेरिकन हंटर जिसका नाम hugh glass होता है अपने बेटे के साथ शिकार कर रहा होता है। ह्यूज एक ग्रुप के साथ काम करता है जिन्हें ट्रैपर्स के नाम से जाना जाता है। इनका काम जंगली जानवरों को मारकर उनकी खाल बेचना होता है। ग्लास के सभी साथी एक जगह बैठे होते हैं, तभी उन पर कुछ आदिवासी जिन्हें रे नाम से बुलाते हैं उन पर हमला कर देते हैं, क्योंकि आदिवासियों का जो सरदार होता है उसकी बेटी को किसी ने किडनैप कर लिया होता है। लेकिन सच्चाई यह होती है कि इन अमेरिकन हंटर्स ने उसकी बेटी को किडनैप नहीं किया होता है। हमले में ग्लास के कई साथी मारे जाते हैं। तभी ग्लास अपने सभी साथियों को बोट पर जाने के लिए बोलता है ताकि वहां से जान बचाकर वह भाग सकें। ग्लास का कप्तान जिसका नाम एंड्रयू हेनरी होता है, ग्लास से यहाँ से बच निकलने के लिए प्लान के बारे में पूछता है। ग्लास उन्हें बताता है कि अगर वह पानी के रास्ते से जाएंगे तो आदिवासी उन्हें ढूंढ लेंगे, इसलिए उन्हें जंगल के रास्ते से जाना चाहिए। लेकिन उनका एक साथी इस बात से सहमत नहीं होता है, लेकिन कप्तान ग्लास की बात मान लेता है और थोड़ी दूर चलकर कुछ लोग बोट से उतर जाते हैं। जब ग्लास और उसके साथी जंगल वाले रास्ते से बढ़ रहे होते हैं तभी उनका कप्तान बोलता है कि हमें इन खालों को यहीं छुपा देना चाहिए क्योंकि हमें काफी लंबा रास्ता तय करना है। तभी उनकी नजर उस बोट पर पड़ती है जहां उनके कुछ साथी बोट पर ही रह गए जो आदिवासियों का शिकार हो चुके हैं और बोट को उन्होंने आग लगा दी है। अब सभी लोग जब जंगल के रास्ते जा रहे होते हैं और आराम करने के लिए एक जगह पर रुकते हैं। जब सुबह होती है तो ग्लास अपनी बंदूक लेकर शिकार पर निकल पड़ता है। तभी ग्लास को सामने की ओर दो भालू के बच्चे दिख जाते हैं और ग्लास उन पर निशाना लगा रहा होता है। तभी पीछे से उनकी माँ ग्लास को देख लेती है और उस पर एक जोरदार हमला कर देती है। हमला इतना जोरदार होता है कि ग्लास को संभलने तक का मौका नहीं मिलता है। ग्लास भालू से बचने के लिए काफी कोशिश करता है लेकिन भालू उसे बुरी तरह जख्मी कर देता है। अब ग्लास मरने की एक्टिंग करने लगता है तो मादा भालू कुछ देर के लिए शांत हो जाती है। तभी ग्लास किसी तरह अपनी बंदूक के पास पहुंच जाता है और भालू पर निशाना लगाता है। एक गोली भालू को लग जाती है लेकिन भालू इतना गुस्से में होता है कि ग्लास को अपने पंजों से बुरी तरह चीर देता है। फिर भी ग्लास अपने चाकू से भालू पर लगातार वार करता रहता है और भालू को अंततः मार देता है। कुछ समय बाद ग्लास के साथी उसको ढूंढते हुए वहां तक आ जाते हैं और उसको ऐसी हालत में देखकर चौंक जाते हैं। अब ग्लास के साथी उसे वहां से ले जाते हैं और उसके शरीर से बह रहे खून को रोकने के लिए टांके लगाते हैं, लेकिन ग्लास इस दर्द को सह नहीं पाता है और वह दर्द के मारे बेहोश हो जाता है। दूसरी ओर फिल्म में दिखाया जाता है कि आदिवासियों का सरदार एक फ्रेंच से सौदा कर रहा होता है। आदिवासी उन्हें चुराई हुई खाल ऑफर करता है और बदले में तीन घोड़े और राइफल्स की मांग करता है ताकि वह अपनी बेटी को बचा सके। दूसरी ओर ग्लास की हालात अब बहुत खराब हो चुकी है और उसके साथ ही ग्लास को अब और आगे तक नहीं ले जा सकते। उनका एक साथी जिसका नाम जॉन है वह ग्लास को यहीं छोड़ने की बात कहता है और कप्तान से कहता है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो आदिवासी उन्हें ढूंढ लेंगे और मार देंगे। कप्तान उसकी बात से सहमत हो जाता है और उसे गोली मारने का फैसला करता है ताकि बाकी अपने सभी साथियों को बचा सके। तभी ह्यूज का बेटा ऐसा करने के लिए मना करता है और अपने पिता को ना मारने के लिए गिड़गिड़ाता है। कप्तान को भी उस पर दया आ जाती है और वह उसे गोली नहीं मारता है। कप्तान कहता है कि जो भी ग्लास की देखभाल के लिए रुकेगा उसे सत्तर डॉलर का इनाम दिया जाएगा। एक और लड़का जिसका नाम जिम होता है वह भी ग्लास की देखभाल के लिए रुक जाता है। तभी फिट्जराल्ड बोलता है कि अभी ये बच्चे हैं और ये रे का मुकाबला नहीं कर सकते, अगर उसे सौ डॉलर दें तो वह इनके साथ रुकने के लिए तैयार है। कप्तान फिट्जराल्ड को सौ डॉलर देने के लिए मान जाता है। तभी कप्तान उसको याद दिलाता है कि उसे ग्लास की आखिरी सांस तक उसका ध्यान रखना होगा और उसका अंतिम संस्कार अच्छे से करना होगा। अब जब उनके सभी साथी वहां से चले जाते हैं तो फिट्जराल्ड ग्लास के मरने का वेट करता है ताकि वह भी यहाँ से जल्दी जा सके और अपने सौ डॉलर का इनाम हासिल कर सके। जब हॉक और ब्रिजर शिकार पर चले जाते हैं तो इसी बात का फायदा उठाकर फिट्जराल्ड ग्लास के पास जाता है और उससे कहता है कि तुम और मैं जानते हैं कि आदिवासी हमारे करीब हैं और अगर तुम नहीं मरे तो वह तुम्हारे बेटे को भी मार देंगे। फिट्जराल्ड बोलता है कि अगर तुम अपने बेटे को बचाना चाहते हो तो अपनी पलक झपकाओ और मैं समझ जाऊंगा कि तुम मरना चाहते हो। थोड़ी देर बाद ग्लास अपनी पलकें झपका देता है और फिट्जराल्ड कपड़े की मदद से ग्लास का दम घोटने लगता है। तभी उसका बेटा वहां आ जाता है और अपने पिता को बचाने के लिए फिट्जराल्ड के सर पर बंदूक से हमला कर देता है और अपने पिता को बचा लेता है। हॉक फिट्जराल्ड से कहता है कि वो तुम्हारी सारी करतूत कप्तान को बताएगा और उसे सूली पर टंगवा देगा, लेकिन फिट्जराल्ड हॉक पर चाकू से हमला कर देता है और उसे वहां मार देता है। ग्लास ये सब देख रहा होता है लेकिन वह चाहकर भी अपने बेटे को नहीं बचा पाता है। जब जिम पानी लेकर वापस आता है तो फिट्जराल्ड से हॉक के बारे में पूछता है। फिट्जराल्ड उसे कुछ भी नहीं बताता है। ग्लास जिम को बताने की कोशिश करता है लेकिन उसके गले पर हुए घाव की वजह से वह कुछ भी नहीं बोल पाता है। अब जब सुबह होती है तो फिट्जराल्ड जिम को जगाता है और उससे कहता है कि उसने लगभग बीस आदिवासियों को उनकी तरफ आते हुए देखा है और उन्हें भागना होगा। तभी जिम हॉक और ग्लास के बारे में पूछता है तो फिट्जराल्ड उसकी कोई बात नहीं सुनता है और ग्लास को घसीट कर एक गड्ढे में जिंदा दफन कर देता है। जिम बोलता है कि हम ऐसा नहीं कर सकते, ये अभी जिंदा है। तो फिट्जराल्ड उसे गोली मारने को कहता है और चला जाता है। अब जिम के पास कोई ऑप्शन नहीं होता है और वह ग्लास से माफी मांगकर वहां से चला जाता है और उसके पास वो पानी की बोतल छोड़ जाता है। ग्लास की सांसें अभी भी चल रही होती हैं और वह अपने बेटे की मौत से बेहद दुखी होता है। ग्लास अपने बेटे की मौत का बदला लेना चाहता है। ग्लास हिम्मत करके गड्ढे से निकलने की कोशिश करने लगता है और काफी देर कोशिश करने के बाद वह गड्ढे से बाहर आ जाता है। भूख और चोट की वजह से ग्लास अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो सकता, इसलिए वह पेट के बल रेंगकर अपने बेटे के पास पहुंच जाता है, जहां फिट्जराल्ड ने उसे मार के छुपा दिया था। ग्लास हॉक के पास जाकर उसकी धड़कन सुनने की कोशिश करता है लेकिन वह मर चुका होता है। इधर जिम को फिट्जराल्ड पर शक होने लगता है और उसे पता चल जाता है कि फिट्जराल्ड झूठ बोल रहा है, लेकिन फिट्जराल्ड जिम को गन पॉइंट पर ले लेता है और धमकी देता है कि अगर उसने कप्तान को कुछ भी बताया तो वह उसे मार देगा। वहीं ग्लास आदिवासियों से अपनी जान बचाकर वहां से किसी तरह नदी के किनारे आ जाता है। जैसे ही ग्लास पानी पीने की कोशिश करता है तो पानी उसके गले से निकलने लगता है। भालू ने उसके गले को चीर दिया होता है जिसकी वजह से वह पानी नहीं निगल पाता है। अब ग्लास अपने गले को ठीक करने के लिए गन पाउडर अपने गले पर लगाता है और आग से जलाकर अपने गले की स्किन को चिपका लेता है। तभी वहां कुछ आदिवासी उसे ढूंढते हुए वहां पहुंच जाते हैं। ग्लास छुपने की कोशिश करने लगता है लेकिन वे उसे देख लेते हैं और हमला कर देते हैं। ग्लास अपनी जान बचाने के लिए नदी में कूद जाता है। नदी का बहाव काफी तेज होता है और वह इसी बहाव के साथ ग्लास बहता हुआ एक किनारे तक पहुंच जाता है। जब रात होती है तो ग्लास को थोड़ी दूरी पर आग की रोशनी दिखाई देने लगती है और वह उस ओर बढ़ने लगता है। वहां एक आदिवासी होता है जिसने किसी जंगली जानवर को मारकर खा रहा होता है। जब ग्लास उस आदमी के पास पहुंचता है तो वह उस पर हमला करने लगता है। ग्लास जमीन पर लेट जाता है और वह ऐसा करने के लिए मना करता है और वह ग्लास पर हमला नहीं करता है। जब सुबह होती है तो ग्लास के शरीर पर हुए जख्मों के बारे में वह आदिवासी पूछने लगता है। तब ग्लास उसे अपनी पूरी कहानी बताने लगता है। वह आदमी ग्लास को अपने साथ ले जाता है। तभी वहां एक बर्फीला तूफान आ जाता है और ग्लास बेहोश हो जाता है। इससे बचने के लिए वह आदिवासी उसके लिए एक छोटी सी झोंपड़ी बनाता है और उसके जख्मों पर दवाई लगाता है। जब सुबह होती है तो ग्लास वहां से बाहर निकलता है, लेकिन वहां उसका दोस्त नहीं होता है। वह उसे ढूंढने जाता है तो उसे अपना दोस्त एक पेड़ से लटका हुआ दिखता है जिसे फ्रेंच लोगों ने मारकर लटका दिया होता है। तभी ग्लास को थोड़ी दूरी पर वह लोग दिख जाते हैं जिन्होंने ह्यूकअप को मारा होता है। ये वही लोग होते हैं जिन्होंने आदिवासी की बेटी को किडनैप किया होता है। दरअसल ग्लास को एक घोड़े की जरूरत होती है। तभी ग्लास देखता है कि उनका एक सरदार उस लड़की के साथ बलात्कार करने की कोशिश कर रहा होता है। ग्लास उस लड़की को बचा लेता है और उस लड़की को लेकर वहां से भाग जाता है। अगली सुबह जब ग्लास सो रहा होता है तो वही फ्रेंच लोग आकर उस पर पीछे से हमला कर देते हैं और वह अपने घोड़े पर बैठकर वहां से भागने लगता है। जब वह लोग उसका पीछा कर रहे होते हैं तभी अचानक से रास्ता खत्म हो जाता है और आगे एक बहुत गहरी खाई होती है। ग्लास खाई की परवाह किए बिना अपने घोड़े को खाई में कुदा देता है। इतनी ऊंचाई से कूदने के कारण घोड़े की मौत हो जाती है, लेकिन ग्लास पेड़ों से टकराते हुए नीचे गिरता है और वह किसी तरह बच जाता है। थोड़ी देर बाद जब उसको होश आता है तो वह देखता है तभी वहां बर्फीला तूफान आ जाता है। ठंड से बचने के लिए ग्लास उस घोड़े के पेट को चीरकर उसके अंदर से आंतों को बाहर निकाल देता है और पूरी रात उस घोड़े के पेट में सोकर गुजारता है। जब वह सुबह उठता है तब तूफान थम चुका होता है और वह अपना सफर जारी रखता है। दूसरी तरफ फिल्म में दिखाया जाता है कि कप्तान के पास एक आदमी आता है जिसके पास वह बोतल होती है जो जिम ब्रिजर ग्लास के पास छोड़कर आया होता है। जिम उस बोतल को पहचान लेता है और उससे पूछता है कि ये तुम्हें कहाँ से मिली। कप्तान को लगता है कि हॉक अभी जिंदा है और वह अपने साथियों से घोड़े तैयार करने के लिए बोलता है। कप्तान हॉक को ढूंढने के लिए जंगलों की ओर बढ़ने लगता है। तभी उन्हें गोली चलने की आवाज़ सुनाई देती है और जब वह वहां जाकर देखते हैं तो उनके सामने ग्लास होता है और ये देखकर सभी लोग दंग रह जाते हैं। ग्लास उन्हें कुछ बताने की कोशिश करता है लेकिन वह बेहोश हो जाता है। अब कप्तान का शक यकीन में बदल जाता है और वह एंडरसन से फिजरॉल्ड के बारे में पूछता है, लेकिन फिजरॉल्ड वहां से भाग जाता है और कप्तान की तिजोरी को भी लूट ले जाता है। कप्तान अब ग्लास के पास आता है और ग्लास उसे सभी बातें बताता है कि कैसे फिजरॉल्ड ने उसके बेटे का कत्ल कर दिया और उसे अब बदला लेना है। कप्तान और ग्लास फिजराल्ड को ढूंढने निकल पड़ते हैं और वे फिजराल्ड के छोड़े हुए निशानों को देखते हुए उस तक पहुंच जाते हैं। फिजराल्ड एक पहाड़ी के पीछे छुपकर घात लगाए हुए बैठा होता है और कप्तान को अपने सामने देखकर उस पर हमला कर देता है और कप्तान को मार देता है। ग्लास जब उसके पास आता है तब तक वह वहां से भाग गया होता है। ग्लास ये बात जानता है कि फिजराल्ड उस पर छुपकर हमला करेगा, इसलिए वह एक प्लान बनाता है। एक लकड़ी को काटकर कप्तान की कमर पर बांध देता है ताकि वह सीधा होकर घोड़े पर बैठ सके और ग्लास मरने की एक्टिंग करने लगता है। तभी फिजराल्ड ग्लास समझकर उस पर हमला कर देता है, लेकिन जब वह पास जाकर देखता है तो वह कप्तान होता है। तभी ग्लास उस पर हमला कर देता है और दोनों में काफी देर तक लड़ाई होती है और अंत में ग्लास फिजराल्ड को मार देता है और अपने बेटे का बदला ले लेता है। तभी वहां वे आदिवासी आ जाते हैं और ग्लास उनको देखकर डर जाता है, लेकिन उनके साथ वह लड़की भी होती है जिसको ग्लास ने बचाया था, लेकिन वह ग्लास पर हमला नहीं करते हैं। उन्हें अब पता चल चुका है कि उसकी बेटी को किसने किडनैप किया था। इस फिल्म से हमें सीखने को मिलता है कि परिस्थितियां चाहे जैसी भी हों, हमें हार नहीं माननी चाहिए। अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।